Hey guys, welcome to hashtag Singh. तो दोस्तों, सदर्न फिल्म्स और Bollywood का जो एक गहरा रिश्ता है वो पिछले कुछ सालों में और गहराया है, जब South Indian movies Bollywood movies को हराने लगी in terms of box office figures. ये शुरुआत हुई बाहुबली टू के साथ में और अभी with Pushpa and RRR ये जो चीज़ है और इंटेंस होने वाली है, uh, क्योंकि पहले तो भाई साउथ इंडियन मूवीज़ को डब करके सेट मैक्स पे डायरेक्टली दिखाया जाता था एंड एक्चुअली बहुत लोग उसे एंजॉय करते थे क्योंकि यूनिक यूनिक स्टोरीज़ होती थी, uh, मगर कोई इतनी मेहनत नहीं करता था उसको हिंदी में तभी स्टार्टिंग में डब करने को। वो तो मूवी रिलीज़ होने के बाद में जब टीवी पे आती थी तो उसे डब किया जाता था, बहुत ही कम पैसों में डब होती थी, वो इतनी प्रोफेशनली भी डब नहीं होती थी। आ, मगर अभी प्रोफेशनली डब होने लगी है, just like any other language इसकी भी डबिंग होती है और बड़े बड़े थिएटरों में रिलीज़ किया जाता है। इस बार जो पुष्पा का जो हिंदी वर्जन ने काम किया है, 80 करोड़ तक कमा लिया उसने, जो कि is next only to 83 जिसने 97 करोड़ कमाया है एंड सूर्यवंशी जिसने 196 करोड़ कमाए हैं। तो पुष्पा ने हिंदी में कोई भी मार्केटिंग नहीं की थी, it is totally due to the content and the craze जो ओरिजिनल मूवी ने जनरेट किया कि डब्ड मूवी को भी बहुत अच्छे फुटफॉल्स मिलने लगे और फिर बाद में कोई नई मूवी रिलीज़ नहीं हुई 83 के बाद, तो ये और बेनिफिशियल हो गया पुष्पा के लिए एंड मूवी ने लिटरली uh, सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। कंसिडरिंग that Bollywood की एक आदत थी कि भाई मेहनत नहीं करना और स्टोरीज़ उठा के साउथ इंडिया से हमारे सामने परोसना, तो हमें वो यूनिक लगती थी। मगर अभी जब भी अच्छी अच्छी स्टोरीज़ जैसे कि आर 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 हो गया या अभी पुष्पा हो गई, ये सब बन रही हैं खुद हिंदी डब लैंग्वेजेस में और थिएटर में भी रिलीज़ हो रही है, तो अब Bollywood क्या करेगा? लेकिन Bollywood अपनी आदतों से नहीं बाज आता है। अभी टेन जनवरी को ऋतिक के बर्थडे पे विक्रम वेधा का जो ऋतिक का फर्स्ट लुक है वो अनाउंस किया गया, यानी कि विक्रम वेधा जो कि एक अगेन remake है of the original Vikram Vedha, वो रिलीज़ होने वाली है बहुत जल्दी। On the other hand Selfiee का अनाउंसमेंट हुआ जिसमें Akshay Kumar के साथ में Emraan Hashmi दिखेंगे और इसको डायरेक्ट करेंगे गुड न्यूज़ के फेम वाले राज मेहता। तो ये भी एक सेकेंड मूवी है जो कि फिर से एक remake है साउथ इंडियन मूवी की। तो दोस्तों बेसिकली बात यही है कि भाई अभी साउथ इंडियन मूवीज़ के remake दिखा दिखा के Bollywood खाली डायरेक्ट पैसे कमाना चाहते हैं या वो कुछ अलग भी करेगा, because हमने देखा है कि भाई जो साउथ इंडियन मूवीज़ एक्चुअल बनती है, अभी आप पुष्पा को ही ले लो फॉर एग्जांपल, जो काम अल्लू अर्जुन ने किया है कौन सा एक्टर उसको रिक्रिएट कर सकता है, कौन सा एक्टर पुष्पा राज बन सकता है। I am not telling कि Bollywood में कमी है टैलेंट की, Bollywood में सुपर्ब टैलेंटेड लोग हैं, लेकिन उसको रिक्रिएट करने में फिर से हमें वो मज़ा नहीं आएगा क्योंकि हमने ऑलरेडी अल्लू अर्जुन की ब्रिलियंट परफॉर्मेंस देख ली है। तो सिमिलरली जब भी हम जर्सी की बात करें तो जर्सी में नानी ने जो काम किया है वो बहुत ही एक अलग ही लेवल का है। और इस मूवी के जो रीमेक है उसमें शाहिद कपूर दिखेंगे हमको सेम स्टोरी के साथ में। The only thing is setting south की जगह नॉर्थ में है, वो पंजाब दिखाया है, उसमें कुछ पंजाबी वर्ड्स बोले गए हैं, रैंडम पंजाबी टॉक होगी, मतलब वो पंजाब वाला माहौल बन गया, जिसके डायलॉग के अंदर पंजाबी भी सही तरीके से नहीं कही गई है। तो ऐसे रीमेक्स जो है हमको देखने मिलेंगे, क्योंकि ओरिजिनल का जो एसेंस है वो ओरिजिनल का ही रहेगा। अगर आप ओरिजिनल में आपको हंड्रेड परसेंट कैप्टिवेट करता है तो रीमेक आपको फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ही करेगा, क्योंकि ओरिजिनल वाली एसेंस नहीं है उसके अंदर, चाहे कितना भी अच्छा एक्टर हो, एक्टर का कुछ लेना ही देना नहीं है, क्योंकि ये एक रीमेक है तो at the end of the day एक एक्टर कुछ भी नहीं कर सकता, वो खाली अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकता है। हाँ, कोई कोई एक ऐसे इंस्टेंसेस होते हैं जिसके अंदर रीमेक जो है वो अच्छी होती है ओरिजिनल से, मगर वो बहुत ही रेयर इंस्टेंसेस होते हैं। एंड स्पेशली जब ये मूवी बहुत अच्छी है ओरिजिनल तो उसको हरा पाना बहुत मुश्किल है। तो अभी Selfiee अनाउंस हो गई, ये Vikram Vedha आ रही है, एंड सनी देओल की एक जोसेफ रीमेक, वो भी बहुत चर्चा में है कि जोसेफ की रीमेक बनेगी। तो ये सारी की सारी साउथ इंडियन मूवीज़ हैं जो ओरिजिनल कंटेंट लेके आती है। इवन जो पंजाबी मूवीज़ रिलीज़ होती है उसका भी छोटी छोटी मूवीज़ है, लेकिन सब ओरिजिनल कंटेंट लेके आती है। तो Bollywood को कहाँ प्रॉब्लम है? मतलब Bollywood को ट्राइड एंड टेस्टेड फार्मूला अपनाना है क्योंकि उन्होंने बहुत पैसे लगाने हैं। तो अभी Bollywood में बस एक ही बात है, सब बस पैसा कमाना चाहते हैं and that is the reason why वो लोग ट्राइड एंड टेस्टेड स्क्रिप्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। मगर 2020 के बाद में कोई भी ऐसी मूवी मेरे ख्याल से नहीं होगी जो शायद हिंदी में डब नहीं हुई हो। और अभी जितनी भी मूवीज़ ये लोग रीमेक कर सकते हैं 2020 तक का स्टॉक है इनके पास में, ये रीमेक कर ले जितनी करनी है, क्योंकि इसके आगे तो मुझे ऐसा लगता है कि साउथ इंडियन इंडस्ट्री अपनी मूवी खुद ही डब करेगी और हिंदी वर्जन से भी एक अच्छा अमाउंट ऑफ रेवेन्यू कमाएगी, because सबने इस जो साउथ इंडियन स्टार्स को है पूरे इंडिया ने दोनों बाहों से जो है welcome किया है, सब उनके डाई हार्ट फैंस भी हैं कितने। And Rajinikanth did it at the start, Nagarjuna did it at the start. तो अभी जो यंगस्टर्स हैं Allu Arjun, Prabhas and all the other जैसे सुदीप, तो ये सारे के सारे अभी आके वो एक साउथ इंडियन सिनेमा को और ऊंचाई पे ले जाएंगे, जहाँ पे हम उसे कहेंगे कि भाई ये साउथ इंडियन सिनेमा नहीं, ये इंडियन सिनेमा का कमाल है। तो फिर चाहे वो पंजाबी इंडस्ट्री से दिलजीत हो या मराठी इंडस्ट्री से श्रेयस तलपड़े, मगर ये सारे के सारे इंडियन एक्टर्स हैं और ये इंडियन सिनेमा है। तो बहुत जल्दी Bollywood की जगह हम इंडियन सिनेमा देखना प्रेफर करेंगे, फिर चाहे वो साउथ से हो, नॉर्थ से हो, ईस्ट से हो या वेस्ट से हो, मगर अगर कंटेंट नया है, कंटेंट ओरिजिनल है, तो इट वोंट मैटर, आप उसको Hindi Dubbed वर्जन में देख पाएंगे। और ये बहुत जल्दी हो जाएगा बिकॉज लोगों को ये पता चल गया है कि भाई डब्ड मूवी देखने में आ, ऐसी कोई खामी नहीं है जब उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी तरीके से हो जो डब की गई है। अभी इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी पुष्पा का जो डब किया था, श्रेयस तलपड़े ने डब किया था पुष्पा का, जो अल्लू अर्जुन के पूरे डायलॉग्स हैं। तो वो ऐसी हाई लेवल की डबिंग अगर होगी तो डेफिनेटली जो मूवी गोवर्स है वो बड़े स्क्रीन पे भी साउथ इंडियन मूवीज़ या कोई भी दूसरे रीजनल लैंग्वेजेस देखने में ज़रा भी उनको एतराज़ नहीं होगा। तो डेफिनेटली हमारा जो हिंदी सिनेमा है उसे इंडियन सिनेमा से थोड़ा एक इंस्पिरेशन लेना चाहिए और as a part of Indian cinema उसको भी ओरिजिनल कंटेंट क्रिएट करना चाहिए। We love all the stars, Amit ji से लेके धर्मेंद्र जी से लेके Hrithik Roshan, टाइगर श्रॉफ, Akshay Kumar, सबको प्यार करते हैं हम यार, हमको लेकिन कंटेंट अच्छा दो, हीरो हो हीरोइन हो, जो दूसरे एक्टर्स हैं, परेश रावल, परेश रावल जैसा एक्टर कोई नहीं आपको मिलेगा। तो ऐसे एक्टर्स को अच्छी मूवीज़ चाहिए, ओरिजिनल मूवीज़ चाहिए। तो जो हिंदी सिनेमा है, साउथ इंडियन सिनेमा है, पंजाबी सिनेमा है, ये सब मिलके एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडियन सिनेमा क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, नहीं आया तो डिसलाइक कीजिए, मगर इंटरेक्ट ज़रूर कीजिए। Thank you for watching guys.